हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SARA FASHION BOUTIQUE में। और आज के वीडियो में हम एक नेट का सिंपल सा डिज़ाइन बताएंगे। तो अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है उस पर टैप कर लें और बेल आइकन के ऑल बटन पर भी क्लिक कर लें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो हमारा बैक का गला है उसकी हमने मार्किंग पहले से करके रखी हुई है। ये देखिए, यहाँ पर आप अपनी मनचाही शेप दे सकते हैं, कोई सेमी सर्कुलर कट वर्क भी आप यहाँ पर बना सकते हैं, गोल गला बना सकते हैं या फिर वी गला बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर मटका गला बनाया है और उसी को रखकर इस तरीके से आपने जो हमारा नेट का फैब्रिक है उस पर भी इस तरीके से मार्क कर देना है, ठीक है। और इसकी जो फुल मार्किंग है वो मैंने दूसरी वीडियो में बनाई है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगी, वहाँ से आप फुल कटिंग इसकी देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से ये हमारा जो लुक है ब्लाउज़ का इस तरीके से नज़र आने वाला है। यहाँ पर आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कितना डीप रखना चाहते हैं, ठीक है। अब देखिए नेट का ब्लाउज़ जो हमारा नेट का फैब्रिक है उसको भी हम कट कर लेते हैं। तो जो हमारा नेक है वो हमने ढाई इंच यहाँ ऊपर की तरफ से मार्क किया है और यहाँ पर नीचे की तरफ से हमने करीब साढ़े चार इंच लिया हुआ है इस तरीके से, ठीक है। यहाँ से हम इसको इस तरीके से मार्क कर देंगे, ठीक। तो यहाँ पर आपके ऊपर भी ये भी डिपेंड है तो दोस्तों कितनी गहराई आप चाहते हैं, क्योंकि नेट का ब्लाउज है तो आप यहाँ पर पोर्ट नेक बनाएं तो वो और ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो ये देखिए हमने कटिंग कर दी है, अब हम इसकी स्टिचिंग शुरू करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों मशीन पर अब हम आ चुके हैं और ये जो हमारा नेक है कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा है। और सबसे पहले हम इसमें पाइपिंग लगा लेते हैं। तो उसके लिए मैंने ये आ, एक इंच चौड़ी पट्टी कट करी हुई है। पाइपिंग पट्टी की कटिंग करना और बनाना मैं पहले ही आपको बता चुकी हूँ, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ से आपने बिल्कुल किनारे किनारे स्टिच कर देना है इसको इस तरीके से, ठीक है। और बीच में जितने भी जोड़ आते हैं पाइपिंग पट्टी में तो उनको आपने क्या करना है कि आ, आ, थोड़ा सा स्प्लिट कर लेना है बीच में से, जिससे कि जब आप जोड़ लगाएंगे ना तो आपको यहाँ पर मोटा सा फील नहीं होगा, एकदम स्मूथ फीलिंग आ जाएगी, ठीक है। इसलिए मैं इसको बीच में से स्प्लिट कर लेती हूँ। तो अब देखिए इसको हमने कट कर दिया है और यहाँ पर हमने छोटे-छोटे नोचेस लगा देने हैं इस तरीके से, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर ध्यान रखना है जहाँ पर भी कट वर्क जैसे गोलाई आ रही है, जहाँ पर भी कर्व आ रहा है वहाँ पर आपने इसको कट लगाने हैं और इसको इस तरीके से थोड़ा सा यहाँ पर खिंचाव देते हुए आपने इस पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करके एक सिलाई लगा देनी है, ठीक है। और कोन पर आपने ध्यान रखना है कि ये जो शेप है वो हमारी प्रॉपर आए।
ये देखिए, ठीक है। तो हमारी जो नेक है अस्तर वाली, ये हमारी बन चुकी है, ठीक। अब देखिए ये वाला जो फैब्रिक है ये हम इसके ऊपर सेट करेंगे इस तरीके से, और उसके लिए हमने यहाँ पर पिंस की हेल्प ली है, जिससे कि ये जो फैब्रिक है हमारा मूव नहीं करेगा, ठीक है। ये देखिए, तो अब आप यहाँ पर अच्छे से एक सिलाई लगा सकते हैं, हमारा जो फैब्रिक है वो मूव नहीं करेगा, ठीक। ये देखिए, अब यहाँ पर बिल्कुल किनारे जो भी हमारा नीचे की तरफ से फैब्रिक नज़र आ रहा है उसके बिल्कुल किनारे किनारे आपने यहाँ पर सिलाई लगानी है, ठीक है। ये देखिए, नेट के मैं कई ब्लाउज़ बना चुकी हूँ दोस्तों, आप चाहें तो प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं मेरे नेट ब्लाउज़ वाली, और आप मुझे Facebook और इंस्टा पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये देखिए, ठीक है। तो यहाँ से हमने इसको इस तरीके से, अब हमने इस जो हमने नेक कट करी थी नेट में, नेट वाले फैब्रिक में, वहाँ पर भी हम पाइपिंग पट्टी जोड़ देंगे इस तरीके से। ये देखिए, अब यहाँ पर भी नोचेस लगा देंगे और इसको भी हम अंदर की तरफ, देखिए यहाँ पर आपने क्या करना है कि पहले पट्टी के ऊपर एक सिलाई लगा लेनी है, जिससे कि पट्टी अंदर की तरफ मुड़ी रहे, ऊपर ना दिखे, ठीक है। क्योंकि ये नेट के फैब्रिक से थोड़ी सी डिफरेंट है, तो आपने इसको बिल्कुल अंदर की तरफ कैसे सेट करना है एक सिलाई लगाने के लिए के बाद। तो जैसे कि मैंने पहले ही आपको कई बार बताया है कि जब हम इस तरह की पट्टी लगाते हैं तो हमें ये वाली सिलाई लगा लेनी चाहिए। तो अब आप देख सकते हो नेक हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम यहाँ पर प्लीट्स भी डाल देते हैं। प्लीट्स डालने का तरीका भी आ, मैंने आपको बताया हुआ है, और नेट वाले फैब्रिक में किस तरीके से लगाना है तो उसका भी वीडियो जल्दी आएगा। ये देखिए, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से लुक आ रहा है हमारा। प्लीट हमारी एकदम सफाई के साथ आ चुकी है और ये फोल्ड होने के बाद कुछ इस तरीके से नज़र आएगा, ठीक है। तो देखिए इसको मैं पूरा तैयार करके दिखाती हूँ, और यहाँ पर आप चाहे तो लेस वगैरह से भी इसको बहुत खूबसूरत बना सकते हैं। तो पहनने के बाद जो है उसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा। और यहाँ पर हमने एक फ्लावर का भी यूज़ किया है, नीचे की तरफ आप देख सकते हैं। इसका वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर कर दिया है। ये देखिए, तो दोस्तों आज का डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके, और हेल्पफुल लगे वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ, तब तक अपना ध्यान रखें। Bye bye.